हेलो एब्रिवांड मेरे सारे प्यारे भी और उसको सायनाच कीचन में फिर से एक बार स्वागत है आज फिर से में एक नई रेसीपी के साथ आई हूँ यह रेसीपी का नाम है भेज हंडी कड़ाई यह रेसीपी है होटल स्टाइल चलिए शुरू करते हैं भेज हंडी कड़ा काने के लिए कि चीजों की जरूरत है मैं आप लोग को दिखाती हूँ यह ली हूँ फुलगोवी यह ली हूँ 100 ग्राम और बींस ली हूँ इसे काट लेंगे और गाजार ली हूँ यह भी 100 ग्राम है और ग्रीन चिली हूँ कस्तूरी मेथी और ली हूँ सिम्हा मिर्च और प्याज ली हूँ, थोड़े काजू ली हूँ इसे में भीगो दी हूँ, टामाटर का पीवरी ली हूँ, ये दो या तीन है छोटे साइस के, जिंजर गरलिक पेस्ट, फ्रेस क्रीम ली हूँ, और कोरियंडा लिप्स ली हूँ, और सुखे मसाले में ली हूँ, हल्ती धनिया की पॉडर, कस्मीरी मिर्च, रेड चिली, और थोड़े गरम मसाले, और खड़े मसाले में ली हूँ, छोटे इलाइची, काली मिर्च, तालचिनी, तेच पता, इंतजार किस चीज की, चलिए वीडियो के अंद तक आप लोग बने रहेंगे, अब मैं पैंग गर्म हो चुकी है इसमें मैं 2 टी स्पून ओल डाली हूँ, सबसे पहले मैं बीन को फ्राय कर लेती हूँ, और एक चीज में आप लोग को दिखाने भूल गई थी, ये फ्रोजेन मटर भी ली हूँ मैं, मैं सारे भेस को फ्राय करने के बाद आप से मिलती हूँ, देखिए अब इसे इतने ही फ जब ये गर्म हो जाएगा, तब हम इसमें 1 1 टी स्पून सापूत जीरा डालेंगे, फिर इसमें छोटी इलाईची, 4-5 काली मिर्च, दालचीनी के एक तुकड़ा इसे भी डालेंगे, तेज़ पत्ता भी डालेंगे, अब हम इसे थोड़ा फ्राय कर लेंगे, अब हम इसमें जींजर गर्लिक का 1 टी स्पून डालेंगे, फिर हम इसे चला लेंगे, इसका कच्छा पन चल जाने तक का हम इसे चलाएंगे, अब हम इसमें ट्रामाटर प्यूरी डालेंगे, इसे भी थोड़ा चला लेंगे, ट्रामाटर का कच्छा पन जाते तक का, हम इसे पकाएंगे, फिर मैं एक ग्राइंडर में, थोड़ा अनियन लोंगी, फ्राय किया हुआ, छे साथ काजू लोंगे, इसे में ग्राइंड करके, फिर आपसे मिलते हुआ, यह थोड़ा मसाला हो चुका है, अब मैं इसमें थोड़ा पानी आट करते हूँ, अब इसमें सुखा मसाला डालते हैं, सबसे पहले मैं हल्दी डालूंगी, हाप टिस्पून, कस्पी रिमेच डालूंगी, एक टिस्पून, रेड चीली डालूंगी, हाप टिस्पून, धनिया की पॉड़ाट डालूंगी, वाण टिस्पून, अच्छी से चला लेंगे, फिर से मैं थोड़ा इसमें पानी डालूंगी, इससे कवर करके दो मिनिट पकाएंगे, देखते हैं हुआ कि ने, मसाला से ओल अलग हो गया है, अब हाम इसमें थोड़ा हारी मिर्श डालेंगे, और थोड़ा पानी डालेंगे, थोड़ा टामाटर सॉस डालना है, रेडि में कैसे है, इसे एक-दो मिनिट के लिए कवर करके हम पकाएंगे, देखिए मसाला बन चुके हैं अब, अब मैं इसमें थोड़ा सॉल्ट डलती हूं, और काजू और अनियन का जो पेष्ट थे उसे भी में डाल देते हूं, यह बहुत मेज़ेदार लगते हैं खाने में, थोड़ा मिडियम फ्लेम में आप इसे पकाएंगे, तो बेसे में दो मिनिट के लिए से कवर करके पकाऊंगे, देखे, इस तरह से होंगे, ओल उपर आ गए हैं, अब यह मसाले पूरे तरह बन चुके हैं, अब में इसमें इस वेस को डाल दोंगी, इसे दो मिनिट के बाद इसे में फिर से कवर करके पकाऊंगे, इसमें फ्रेश क्रीम भी डाल देंगे, और कस्तुरी मेथी इसे भी डाल देंगे, और थोड़े गरम मसाला, फिर से हम इसे कवर करके 6-7 मिनिट के लिए पकाऊंगे, देखते हैं, बैना के नहीं, देखे अब यह होने लगाए, अब मेज में धन्या की पती डालती हूं, और थोड़ा सूगर डलती हूं, इतना सा, फिर से मैं दो मिनिट के लिए पकाते हूं, अब यह पूरी तरह बन चुका है, अब मैं इसे सर्व करते हूं, इसे नान के साथ, रूमाली रोटी, इस सब के साथ आप खा सकते हैं, यह बन चुका है पूरी तरह, बेहतरीन भेज हांडी कड़ाई आप लोग को कैसी लगी आप लोग कॉमेंट करके जरूर बताएंगे, और आप लोग भी इस रेसिपी को एक बार जरूर ट्राइ किजिए, फिर से मैं एक बार 1K के लिए सुक्रियादा करना चाहती हूं, और जो नए हैं सस्क्राइब कर ल बेहतरी को शरी और मस्तरी